जब ये मूवी थिएटर्स में आई थी तब इसको नहीं देख पाया था क्योंकि कोई कारण आ गया था। फिर सोचा यार कभी ना कभी ये मूवी ओटीटी प्लेटफॉर्म पर आएगी, वहां पर इस मूवी को प्यार से आराम से देख लेंगे और एटलीस्ट बुक माई शो पे ये मूवी आ जाती है। तो आज की इस वीडियो में चर्चा करेंगे Uncharted मूवी के बारे में। तकरीबन इसकी जो लेंथ है वो दो घंटे के आसपास रखी गई है। मेन भूमिका में आपको नजर आएंगे Tom Holland, स्पाइडरमैन, मार्वल वाले स्पाइडरमैन। अब ये जब मूवी जब आप देखना शुरू करते हो तो स्टार्टिंग में आपको एक Playstation का लोगो नजर आएगा। एक्चुअल में Uncharted एक गेम है Playstation की, तो जिन्होंने गेम खेली हुई है उनका रिव्यू मैंने जाना, या फिर आईएमडीबी के ऊपर जिन्होंने अपने गेम खेलने के बाद इसका रिव्यू दे रखा है तो उन्होंने बताया कि यार ये मूवी इतनी उनकी उम्मीदों पे खरी नहीं उतरती है जितनी अच्छी गेम है, यानी ये जस्टिफाई नहीं करती है। तो उन लोगों को कम पसंद आई है या फिर कहूँ उनको पसंद नहीं आई है जिन्होंने गेम ऑलरेडी खेल रखी है। मैंने ये गेम नहीं खेली है तो मेरा ओपिनियन अलग होने वाला है। ओके, स्टोरी की बात कर लेते हैं। एक्चुअल में ये एक एडवेंचर मूवी है जिसके अंदर खजाने को ढूंढने का एक स्टोरी इसको दिखाई गई है। काफी ज्यादा मुझे इंटरेस्टिंग लगती है कि एक्सप्लोर करने को मिलता है, बाहर जाकर अलग अलग जगह पे अलग अलग लोगों से मिलकर अलग अलग चीजें करने में मजा आता है। तो इस बिहाफ से तो मुझे ये मूवी अच्छी लगी। मूवी की सिनेमेटोग्राफी बहुत ज्यादा सुंदर है, जो इसके अंदर लोकेशन दिखाई गई है, सच कहूं तो वो देखकर ऐसा लगा कि काश मैं जा पाता और आराम से यहाँ पर मतलब घूम पाता, खजाना खुजूना साथ में ढूंढ भी लेते। तो वो लोकेशन मुझे काफी ज्यादा पसंद आई है। मूवी के अंदर जो एक एक्शन थोड़े बहुत इसके अंदर देखने को हमें मिले हैं, Tom Holland जो इधर उधर फुदक रहे हैं, कभी वहां कभी यहाँ, तो वो भी काफी अच्छे लगते हैं। दिखने में मूवी काफी अच्छी है, कलरफुल मूवी, और हम भारतीयों को तो यार कलर से इतना ज्यादा प्यार है कि बस तुम रंग ही रंग दे दो मतलब लाइफ में, और हम तो वो पसंद ही कर लेंगे। तो ये कलरफुल मूवी के कारण भाई ये मूवी और ज्यादा पसंद आने लग जाती है। स्टोरी की बात में मतलब कि स्टोरी जैसे मैंने आप लोगों को बताया खजाने को ढूंढने को लेकर है। शुरुआत में मूवी की स्टोरी अच्छी लगती है, इंटरेस्ट बनता है, लेकिन हाफ में जाते जाते मूवी के तो इंटरेस्ट कम हो जाते हैं। खैर मेरा तो हो गया था, क्योंकि यार रीजन ये है मूवी का इंटरेस्ट कम होने का, जिससे जैसे इसके अंदर पहेलियां या फिर जो टास्क होते हैं खजाने तक पहुंचने के, वो इजीली सोल्व हो रहे थे, कहीं पर भी कोई मुश्किल नहीं नजर आ रही थी। अगर वो थोड़े हार्ड होते, उनको करने में डिफिकल्टी आ रही है, तो और ज्यादा इंटरेस्ट इसके अंदर आता, लेकिन वो इतना इजीली इसके अंदर दिखाया गया है कि यार हाँ वो गए आगे, उनको आगे क्लू मिला, फिर वो और आगे बढ़ गए। तो यहाँ पर थोड़ा सा इंटरेस्ट कम होता है। मैंने कहा यार इसके लिए तो मतलब बस लगाए रखा है कि जाओ तुम्हें आगे बढ़ना ही है और हमने तुम्हारे लिए सारी चीजें रखी रखी, तो यहाँ थोड़ा बहुत काम करने की जरूरत थी।
वीएफएक्स मूवी के काफी ज्यादा पसंद आए मुझे, मतलब इतनी सुंदर, जैसे मैंने कहा ना यार मूवी के सिनेमेटोग्राफी ये बहुत बहुत ज्यादा पसंद आने वाले हैं। ये जो मैंने आपको कहा कि इसके अंदर स्टोरी का इंटरेस्ट बाद में चल के कम हो जाता है, ये आप थोड़ा बहुत मतलब इग्नोर कर सकते हैं और वन टाइम इस मूवी को डेफिनेटली आप कंसिडर कर सकते हैं। मुझे वास्तव में पसंद आई है मूवी। मेरी तरफ से तो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा सिक्स आउट ऑफ टेन। कोई भी एडल्ट सीन इसके अंदर नहीं है, कोई भी एडल्ट लैंग्वेज इसके अंदर यूज नहीं की गई है। इवन जो हिंदी डबिंग की बात करूं वो भी काफी अच्छी हिंदी डबिंग मुझे लगी। धीरे धीरे जैसे अब हम देख रहे हैं तो काफी बढ़िया एक हिंदी डबिंग की जा रही है, देखकर काफी अच्छा लगता है, मतलब कहूँ कि सुनकर काफी अच्छा लगता है। मूवी में थोड़ा बहुत इमोशनल करने के लिए एक भाई वाला एंगल भी रखा गया है कि दो भाइयों की इसके अंदर स्टोरी दिखाई जाती है, वो वो ज्यादा उसके ऊपर फोकस नहीं किया गया। विलन वाला एक करेक्टर हमें इसके अंदर नजर आता है, वो मुझे इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं लगा। ये थोड़ी बहुत थोड़ी बहुत जो इसके अंदर मुझे कमियां लगी, फिर भी कहूंगा कि आप इसे वन टाइम डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं। फैमिली के साथ आराम से एंजॉय करिए, बच्चों को तो ये काफी ज्यादा पसंद आने वाली है। और हाँ, जिन्होंने गेम खेले किए तो उनके बिहाफ से तो जैसे मैंने उनके रिव्यू पढ़े हैं तो उनको तो कम ही पसंद आई है। अगर आपने गेम नहीं खेली है तो डेफिनेटली एक टाइम तो आप मतलब देख ही सकते हो। तो बस आज के लिए इतना ही रखता है। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो कमेंट में मतलब कमेंट में अपने विचार रख देना। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।